5, 10, 20, 50, 100, 500 और 1000 रुप्यों की नोट जारिक किये गये हैं। इन में से 500 और 1000 का चलन काफी बड़े पैमाने में आर्थिक व्योहार में उप्योग किया जारा है। इन दोनों चलन में जाली नोटों का प्रमान आजकल बहुत ज्यादा है। इसलिए यहाँ जरूरी है कि सबी लोगों को चलन की पर्याप्त जानकारी होनी चाहिए और साथ ही जाली और असली नोट के बीच क्या परख है यहाँ पता होना चाहिए। RBI ने भारतिय नोट की सुरक्षा के लिए कुछ महत्वा पोणा कदम लिये हैं। See through register नोट के बाए कोने के बीच में आगे और पीछे की और टोरल डिजाइन प्रिंट की होती है। आधा अंक आगे की और आधा अंक पीछे की और प्रिंट होता है। इसकी वज़ा से नोट को लाइट के सामने रख के देखते हैं तो उसमें 500 अंक में लिखा हुआ देख सकते है। Identification Mark नोट में फ्लोरल प्रिंट की नीचे की तरफ एक मार्क है जो एम्बोज होता है। अलग-अलग नोट में मार्क का आकार अलग-अलग होता है। Water Mark जब आप नोट को लाइट के सामने रख के देखेंगे तो नोट के इस खाली भाग में गांधी जी की छुपी तस्विर और 500 अंक में लिखा हुआ देख सकते हैं। Security Thread नोट में जो तूटा हुआ Thread देख रहा है वो असल में एक पूरी लाइन है। जीसे आप लाइट के सामने रख के देखेंगे तो वो एक पूरी लाइन दिखेगी। उसमें RBI और बारत दोनों लिखा हुआ होता है। Microlider नोट में महात्मा गांधी जी की तस्विर के पीछे अक्षर और अंक में RBI और 500 लिखा होता है। जिसको आप Magnifying Glass के माध्यम से देख सकते हैं। Optically Variable Ink नोट को सिधा पकड़ने पे अंक 500 का रंग हरा दिखता है। लेकिन नोट का एंगल बदल के देखेंगे तो ये नीला देखेगा। Latent Image नोट के दाइने तरफ के हिस्से में कांधी जी की तस्विर के पास Vertical Band में एक छुपी तस्विर है। नोट को आखों के स्तर पे रखने से 500 अंक में लिखा हुआ दिखता है। Florosens नोट में नमबर पैनल को Florosens साही से प्रिंट किया हुआ होता है। नोट बनाते समय उसमें Optical Fibers डाला जाता है। Optical Fibers को सिर्फ UV लाइट में ही देख सकते हैं। Intalio Printing नोट के बीच में लिखा हुआ 500 रुपया और नोट के उपर के हिस्से में लिखा हुआ Reserve Bank of India Resting से लिखा गया है, जिसे आप स्पर्श करके मैसूस भी कर सकते हैं। Printing Year नोट के पीछे की तरफ उसका Printing Year लिखा होता है, जो नोट के मध्य में नीचे की और होता है, जो हम साफ साफ देख सकते हैं। इस जानकारी से आप सही नोट की परक कर सकते हैं और नुक्षान से बच सकते हैं। इसलिए जाली नोटों के प्रचलन को रोके और लोकों को जाकरूत करें। जाली यदए